हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Kahani Didi पर। आज मैं आप सबके लिए कहानियों के पिटारे से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आई हूँ, जिसे सुनकर आप सबको बहुत मज़ा आने वाला है। कहानी का शीर्षक है लाल पंखों वाला मोर। ये कहानी है तेनाली राम के बारे में। बच्चों, आप सब लोग तेनाली राम के बारे में तो जानते ही होंगे। वे विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय के प्रिय दरबारी थे और बहुत बुद्धिमान भी थे। वे हर मुश्किल का हल यूँ चुटकी बजाते ही निकाल देते थे। उनकी बुद्धिमानी की बहुत सारी कहानियां प्रसिद्ध हैं। उन्हीं में से एक बड़ी mazedaar kahani मैं आज आप सबके लिए चुन कर लाई हूँ। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी। एक बार की बात है, राजा कृष्णदेव राय अपने दरबार में बैठे थे और दरबारियों के साथ किसी विषय पर चर्चा कर रहे थे। तभी एक दरबारी ने लाल रंग के पंखों वाले मोर के साथ दरबार में प्रवेश किया। सभी दरबारी देखते ही रह गए। अरे, कहीं लाल पंखों वाला मोर भी होता है क्या? महाराज को प्रणाम करके दरबारी बोला, महाराज, दूर दूर के जंगलों में तलाश करवाकर मैंने आपके लिए यह लाल पंखों वाला मोर प्राप्त किया है। कृपा करके आप इस सुंदर मोर को स्वीकार करें। राजा को अपने बगीचे में तरह तरह के पक्षियों को पालने का बड़ा शौक था। लाल पंखों वाला मोर देखकर वे बहुत खुश हुए। तुरंत उन्होंने उस मोर को बगीचे में भिजवा दिया। फिर राजा ने उस दरबारी से पूछा, इस मोर को प्राप्त करने में आपको कितना खर्च करना पड़ा? वह दरबारी इसी अवसर का तो इंतजार कर रहा था। बड़े संकोच के साथ उसने राजा से बोला, ज्यादा नहीं महाराज, केवल सौ मोहरें ही खर्च हुई हैं। महाराज ने तुरंत ही उस दरबारी को सौ मोहरें देने का आदेश दिया। दरबार में बैठे बैठे तेनालीराम कब से मोर के लाल पंखों को घूर घूर कर देख रहे थे। बच्चों, घूर घूर कर देखने का मतलब है किसी चीज को बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि तेनालीराम को दाल में कुछ काला लग रहा था। पर कोई सबूत न होने की वजह से तेनालीराम ने उस समय चुप रहना ही ठीक समझा। वह दरबारी भी तेनालीराम से नजरें नहीं मिला पा रहा था, जिससे तेनालीराम का शक और पक्का हो गया। इसलिए तेनालीराम ने दूसरे दिन से ही छानबीन शुरू कर दी।
विजयनगर के सभी चित्रकारों से मिलकर उन्होंने उस लाल पंखों वाले मोर के बारे में पूछा, पर सभी ने मना कर दिया। पर तेनालीराम ने भी हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने विजयनगर के आसपास के गांवों के चित्रकारों से मिलना शुरू किया। अंत में एक गांव में उन्हें एक चित्रकार मिला, सीधा साधा भोला भाला। उसने तेनालीराम को बताया, मैंने एक दरबारी के मोर के पंखों को लाल रंग से रंगा था। तेनालीराम ने पूछा, उस दरबारी ने तुम्हें मोर के पंखों को लाल रंग से रंगने के लिए क्या दिया था? पांच मोहरे सरकार, भोले चित्रकार ने कहा। तभी तेनालीराम ने कहा, मैं तुम्हें पचास मोहरे दूंगा, तुम मेरे दूसरे चार मोरों के पंख भी लाल रंग से रंग दोगे? चित्रकार बहुत खुश हो गया और उसने हाँ कर दिया। दूसरे दिन तेनालीराम के सेवक चार मोरों के साथ उस चित्रकार के पास पहुंच गए। चित्रकार ने उन मोरों के पंख भी लाल रंग से रंग दिए। जब लाल पंख वाले मोर तैयार हो गए तब तेनालीराम उस चित्रकार के साथ दरबार में हाजिर हुए। लाल पंखों वाले चार चार मोरों को देखते ही उस दरबारी के तो होश ही उड़ गए। छिपता छिपाता वह दरबारी दरबार से भागने ही वाला था कि तभी तेनालीराम ने उसे जोर से आवाज लगाई, खड़े रहो, इस तरह कहाँ भाग रहे हो? दरबारी मुंह नीचा किए हुए खड़ा रहा। वह अपने झूठ पर बहुत शर्मिंदा था। फिर तेनालीराम ने चित्रकार से कहा, महाराज को बताओ कि इस दरबारी ने तुम्हें मोर के पंख लाल रंग से रंगने के लिए क्या दिया था? चित्रकार ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, सोने की पांच मोहरें। दरबार में सन्नाटा छा गया। दरबारी को अपने किए पर बड़ी शर्म महसूस हो रही थी। राजा ने दरबारी को बहुत डांटा और उसे कड़ी सजा का आदेश भी दिया। अंत में महाराज ने तेनालीराम को और चित्रकार को बहुमूल्य पुरस्कारों से सम्मानित किया। तो बच्चों, इस तरह उस दरबारी को अपने झूठ और धोखे के लिए अपमानित होना पड़ा और सजा भी मिली। तो इस कहानी से हमने क्या सीखा बच्चों? हमने सीखा कि झूठ, धोखा और बेईमानी हमेशा अपने साथ ढेर सारी परेशान परेशानियां लेकर आते हैं, इसलिए हमें इनसे दूर ही रहना चाहिए। और दूसरा यह कि बुद्धिमानी से हम हर समस्या का हल ढूंढ सकते हैं। तो बच्चों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल Kahani Didi को सब्सक्राइब और शेयर और लाइक ज़रूर करें, ताकि जब मैं कोई नई कहानी लेकर आऊँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाए। चलिए बच्चों, फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ मेरे नए वीडियो में।
तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।